डिफ्रेंस बिट्वीन मैनेजिंग डिरेक्टर एंड मैनेजर पहले तो बेटा जो मैं बता रहा हूं वह सेक्शन बता रहा हूं वह दिस्टिंग्विश का पहला क्वाइंट मत रखना इसका टू सब सेक्शन 53 अब आप बोलोगे आपको याद कैसे हैं मैंने आपको एक टेक अरेक एक का सेक्शन टू क्या बात करता है डेफिनिशन ठीक है तो दोनों डेफिनिशन टू में आगए दिख रहा है अच्छा मैं चाहता हूं आप सोचो कि जब आप 10 साल के थे तो आपने सोचा कि आप आपने बोर्ड में लिखा कि आप डैरेक्टर बनना चाहते हूं ऑडव दिरेक्टर फिर जैसेए आपकी ओमर 24 वही तू सब सेक्शन 24 आप बन गए और डिरेक्टर फिर्टिव भीस साल बाद आप बने पने डिरेक्टर फीख 40 साल बाद आप बने अ लेकिन मैंनेजिंग डिरेक्टर से पहले आपने एक साल पहले आप एक साल का एक्सपिरिंस लिया मैनेजर का सब्सक्षिन फिफ्टी लोग समझ में तो ऐसे याद रहेगा आप अच्छा यह सेक्षिन पॉइंट नमबर मत रखना यह ब्रैकेट में लिखना ओके नव शुरू करते हैं शुरू करने से पहले मैं आपको यह मला याकुझ समॵब लेजाता हूं रिल्लैयंस का लाइव बताता हूं डृर्टर कि ट्ने स्वाक्षिन यह दिर्रेक्ट्र क्याल्यकषक आईस जी ग्यायरा फारा तेरा चोगदा चयश्वा नीचार के शुला मैनेज़र बहुत और आप डिरेक्टर भी हो जब की मैनेजर का एक ही रोल है आप समझ में और रिलाइंस में जनरल मैनेजर नहीं हो सकता है क्योंकि मुकेश अम्वानी अलड़ी मैनेजिंग डेक्टर है सो मैनेजिंग डेक्टर is the representative of the board as far as day to day administration of the company is concerned वापिस से लेके जाता हूं मुकेश एक टीम में गैरा प्लेर रहते हैं गैरा प्लेर का एक हैड रहता है कैप्टर जिए चौदा डिरेक्टर है इनका हैड को ने जाता है को इस दो मैनेजिंग डिरेक्टर चीक है आगे बढ़ते हैं दो मैनेजर इस इस परसंद इन चार्ज अफोल और सब्स्टेंशली ओल अफेर्स अफेर्स अफ दी कंपनी कंपनी के जो कामकाज रहते हैं उसको चलाने में मैं अजर का में रोल रहता है को मैनेजिंग डिरेक्टर इस एंटरस्टेड विफ सब्सेंशल पार्जवाज मनेजमें यहां पर हो सकता है सब्सेंशली दो होलपार्ज अब अब नेज्मेंट लेकिन डिरेक्टर को कंपनी को आगे बढ़ाने के लिए स्टाटेज़ी गोल्स यह सब में भी पहले तो डिरेक्टर होना चाहिए इफ यू चेक आउट वापिस से मुक्य शम्मानी तो पहले डिरेक्टर है उसके बाद मैनेजिंग डिरेक्टर है आप डारेक्टली मैनेजिंग डिरेक्टर अपॉइंट नहीं करेंगे आप पहले क्या करोगे डिरेक्टर मनेंगे मुक्य और फिर मैनेजिंग दिरेक्टर जबकि मैनेजर निदर डिरेक्टर डिरेक्टर यह मैनेजिंग डिरेक्टर एक कंपनी में एक से ज्यादा हो सकते हैं eco City में मुकीश चम्पानी के रहूंर एक रहा हो और एक और रिटेल के में इंडिरेक्टर हो सकते हैं एक कंपनी में हो सकते एक से ज्ञादा मैनेजन र्डेटर बह Len Track कंपनी में एट से ज्यादा नहीं हो सकते हैं अच्छा इसमें से ूद्ध ने बोलीनी में जोड़ दो एक आदमी ज्यादा सारा किते कंपणी में मैंनेजिंग डिरेक्टरिशिप कर सकता है दो अभी लेट उस टेक लाइब एक्जाम इन्होंने पॉइंट नी दिया में एक्स्ट्रा पॉइंट बता ठीक है मुकिशम मनी रिलायंस में मैंनेजिंग डि अपॉइंट मैंनेजिंग डिरेक्टर का अपॉइंट कों कर सकते हैं बोड़ अब डिरेक्टर्स या तो शेरोल्डर्स कर सकते हैं या आर्टिकल अफ कंपनी के तहथ तुम एग्रिमेंट कर सकते हो एमडी के साथ मैनेजर नो कर एंप्लाई है अब आपके सवाल आ रहा अप्लाई मैनेजर इस और इंप्लाई तो डिस्टिंविश का पॉइंट नहीं बैठता है बट मैनेजर कॉंट्रेक्ट्च्वल या इसन बोलते ना एंप्लाई अफी कंपनी कॉंट्रेक्ट अफ सर्विस ठीक है रेमुनरेशन एक मैनेजिंग डिरेक्टर देगा तो ज्या मेटिंग में बैठने का एक रुपय मिल सकता है इंप्लिक लिमिटेडर में कितने कंपनी में जाथा तो मैनेजर एक ही कंपनी में जॉब करेगा इधी फुल टाइम है लोजिक समझ में आ रहा है और मैनेजर को तो नॉर्मली पगार जाता है MT को percentage of profit भी दिया जाता है बहुत rare case में इनको percent of net profit देगा मंतली पगार पर नॉर्मली मैनेजर रहता है एक और बार मैनेजिंग डिरेक्टर का section 54 और तुमने मैनेजिंग डिरेक्टर से पहले एक साल पहले जॉप किया तुस अब सेक्षिन तरी और तुम बचपन में बोड में क्या लिखा बोड़ों डिरेक्टर बना चाहिए क्यों सेक्षिन टिरेक्टरग और 24 25 15 24 24 to 59 4 डे डेक्टर फूस अफेशिन घ्रिट्टर बाथ वहोल तैंडिरेक्टर घ्रिक्टर टो वां गयाउननेक्तपस्ध झाल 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 झाल